प्रश्न दो सरल करें। तो प्रश्न दो का सी, प्रश्न दो का सी, तो प्रश्न है m square minus n square, m square minus n square minus m minus n गुना एम प्लस एन, ठीक है, m square minus n n square minus m minus n गुना एम प्लस एन। तो इसको हम सबसे पहले m square minus n square को बस उतार देंगे, माइनस, अब देखिए एम माइनस एन गुना एम प्लस एन, तो एम माइनस एन को एम प्लस एन से गुना करना है, तो एम से सबसे पहले एम प्लस एन को गुना करेंगे, ठीक है, एम से एम प्लस एन को गुना करेंगे, फिर माइनस एन से माइनस एन से एम प्लस एन को गुना करेंगे, ठीक है। तो इस तरह लिख लेंगे, एम से एम प्लस एन को गुना करेंगे, फिर माइनस एन से एम प्लस एन को गुना करेंगे, और इसको हम कोष्टक में बंद कर देंगे, मंझला कोष्टक में। क्यों बंद करेंगे? क्योंकि बाहर माइनस का चिन्ह है, देखिए यहाँ पे क्या है, माइनस का चिन्ह है, तो जिसको हम घटाते हैं उसका चिन्ह बदल जाता है, इसीलिए इसको हम कोष्टक में पहले बंद कर देंगे। तो हो जाएगा m square minus n square minus, फिर कोष्टक लेंगे, एम गुना एम क्या हो जाएगा, एम स्क्वायर, देखिए एम गुना m, m square plus m गुना एन, एम एन, एम गुना एन, एम एन माइनस, अब यहाँ पे माइनस का चिन्ह है, ये प्लस में है तो प्लस माइनस माइनस का चिन्ह यहाँ पे देंगे। अब एम गुना एन, तो एन एम लिखें या एम एन लिखें एक ही बात है, तो हम लिख देते हैं एम एन। अब देखिए यहाँ प्लस है, यहाँ पे माइनस है, यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है, तो प्लस माइनस माइनस एन गुना एन क्या हो जाएगा, एन स्क्वायर। कोष्टक को हम बंद कर देंगे, ठीक है। अब प्लस एम एन और माइनस एम एन कट जाएगा, क्योंकि एक प्लस में है एक माइनस में है, तो शून्य आ जाएगा, तो इसको हम काट लेंगे यहीं पे। तो अब हो गया m square minus n square. अब देखिए कोष्टक के बाहर जब माइनस का चिन्ह हो तो जो अंदर है उसका चिन्ह बदल जाएगा, बाहर निकालेंगे, कोष्टक के बाहर निकालेंगे तो तो एम स्क्वायर क्या है, प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा, ये माइनस में है, देखिए ये दोनों तो खत्म हो चुका है, ये माइनस में है तो प्लस में हो जाएगा, ठीक है, क्यों चिन्ह बदल जाता है? क्योंकि देखिए जिसको भी घटाते हैं उसका चिन्ह बदल जाता है। जैसे दस में से पाँच को घटाना है तो दस माइनस पाँच लिखते हैं, ठीक है। उसी तरह इन दो इसमें जो है उसको घटाना है तो उन दोनों जो भी घटाना है उसका चिन्ह बदल जाएगा। अब देखिए एम स्क्वायर और माइनस एम स्क्वायर खत्म हो जाएगा क्योंकि ये प्लस में है ये माइनस में है। माइनस एन स्क्वायर और प्लस एन स्क्वायर ये भी खत्म हो जाएगा क्योंकि एक माइनस है एक प्लस है, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या आ जाएगा? तो इसका उत्तर आ जाएगा शून्य, क्योंकि M square minus M square करेंगे तो शून्य आएगा, N square minus N square करेंगे तो शून्य आ जाएगा, यानी इसका उत्तर क्या होगा? शून्य। तो इस तरह हम प्रश्न दो का सी हल कर लेंगे। डी, तो प्रश्न डी, प्रश्न दो का डी, तो प्रश्न क्या है? तो प्रश्न है दो ए प्लस पाँच बी, दो ए प्लस पाँच बी गुना तीन बी प्लस चार ए माइनस सात ए प्लस तीन बी गुना, तो देखिए इधर जगह नहीं तो हम नीचे लिख लेते हैं, गुना में है ती, गुना में है दो ए प्लस बी, ये है प्रश्न। तो दो ए प्लस पाँच बी गुना तीन बी प्लस चार ए माइनस सात ए प्लस तीन बी गुना दो ए प्लस बी, तो इस तरह लिख लेंगे सबसे पहले। अब इसको गुना करना है तो दो ए प्लस पाँच बी को तीन बी प्लस चार ए से गुना करना है, तो सबसे पहले दो ए से इन दोनों को गुना करेंगे, फिर पाँच बी से इन दोनों को गुना करेंगे, उसी तरह सात ए से इन दोनों को गुना करेंगे, फिर प्लस तीन बी से इन दोनों को गुना करेंगे। तो लिखेंगे यहाँ पे दो ए गुना तीन बी प्लस चार ए प्लस पाँच बी गुना तीन बी प्लस चार ए, ठीक है, इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए इसमें आ जाते हैं, माइनस का चिन्ह है तो सबसे पहले सात ए से इन दोनों को गुना करेंगे तो सात ए गुना दो ए प्लस बी फिर प्लस तीन बी प्लस तीन बी गुना दो ए प्लस बी, ठीक है, इस तरह लिख लेंगे। तो सात ए से दो ए प्लस बी को गुना करेंगे, फिर प्लस तीन बी से दो ए प्लस बी को गुना करेंगे। अब देखिए बाहर माइनस का चिन्ह है, यहाँ पे क्या है, माइनस का चिन्ह है, तो हम इसको कोष्ठक में ले लेंगे क्योंकि घटाना है इसको। तो अगर बाहर माइनस का चिन्ह हो कोष्ठक के बाहर तो उसका चिन्ह बदल जाता है, इसलिए हम इन सबको कोष्ठक में ले लिए हैं क्योंकि बाहर देखिए माइनस का चिन्ह है। अब इसको गुना करेंगे तो दो ए गुना तीन बी यानी तीन दूना छः ए बी हो जाएगा, प्लस चार ए गुना दो ए यानी चार दूना आठ ए स्क्वायर प्लस पाँच बी गुना तीन बी यानी पाँच तिया पंद्रह बी गुना बी हो जाएगा बी स्क्वायर, प्लस देंगे पाँच बी गुना चार ए यानी पाँच चौक बीस ए बी, पाँच चौक बीस ए बी, ठीक है, इस तरह लिख लेंगे। अब माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह देंगे, यहाँ पे कोष्ठक लगा देंगे, सात ए गुना दो ए यानी सात दूना चौदह ए स्क्वायर प्लस, प्लस है यहाँ पे तो प्लस देंगे सात ए गुना बी यानी सात ए बी प्लस तीन बी गुना दो ए तो कितना हो जाएगा तीन दूना छः ए बी प्लस तीन बी गुना बी यानी तीन बी स्क्वायर, कोष्ठक बंद करेंगे। अब देखिए माइनस का चिन्ह बाहर लगा हुआ है यानी इन सबको घटाना है, क्या करना है, इन सबको घटाना है। तो जो भी घटता है उसका चिन्ह बदल जाता है। जैसे दस में से पाँच घटाना है तो दस माइनस पाँच लिखते हैं, उसी तरह इन सब का चिन्ह बदल जाएगा। तो छः ए बी प्लस आठ बी स्क्वायर प्लस पंद्रह बी स्क्वायर प्लस बीस ए बी। अब देखिए माइनस, तो ये प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा, तो माइनस चौदह ए स्क्वायर हो जाएगा। ये प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा यानी माइनस सात ए बी, ये प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा यानी माइनस छः ए बी, ये प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा यानी तीन बी स्क्वायर। तो इस तरह लिख लेंगे तो इसका उत्तर आएगा। तो जिसका सबसे ज़्यादा घात है उसको पहले लिखेंगे, तो ए स्क्वायर में आते हैं, सबसे पहले ए स्क्वायर को लिखेंगे। तो देखिए तो माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे हम देखिए यहाँ पे ए है, हम गलती से बी लिख दिए थे, ठीक है, तो इसको हम ए लिख लेते हैं, इसको हम मिटा दिए हैं तो ए लिख लेंगे यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। अब ए स्क्वायर को सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे तो माइनस चौदह ए स्क्वायर और प्लस आठ ए स्क्वायर, यानी आठ में से चौदह गया तो चौदह में से आठ गया छः, यानी माइनस छः हो जाएगा। माइनस क्यों लगेगा, क्योंकि देखिए बड़ा संख्या माइनस है, बड़ा संख्या का चिन्ह क्या है, माइनस, तो आठ में से चौदह को घटाना है यानी छोटा में से बड़ा को घटाना है तो माइनस छः हो जाएगा, माइनस छः ए स्क्वायर। अब बी स्क्वायर में आ जाते हैं तो पंद्रह बी स्क्वायर है यहाँ पे और माइनस तीन बी स्क्वायर है, तो पंद्रह में से तीन गया तो बारह, यानी यहाँ पे लिख देंगे बारह बी स्क्वायर, बारह बी स्क्वायर, ठीक है। अब आ जाते हैं ए बी में, तो A B A B A B A B चार जगह है, देखिए A B A B A B A B, तो देखिए ये बीस प्लस में है, ये भी प्लस में है, इसके आगे कोई चिन्ह नहीं है तो प्लस में हुआ, तो बीस छः छब्बीस, बीस छः छब्बीस। अब ये दोनों को जोड़ते हैं तो माइनस सात माइनस छः कितना हो जाएगा, माइनस तेरह, ठीक है, माइनस तेरह। या ऐसे भी कर सकते हैं, तो देखिए माइनस तेरह आया, दोनों माइनस में है तो जोड़ेंगे और चिन्ह रहेगा माइनस का ही, तो माइनस तेरह, तो छब्बीस में से तेरह गया तो तेरह आएगा, ठीक है, प्लस तेरह ए बी, तो ये हो जाएगा इसका उत्तर। या ऐसे भी आप घटा सकते हैं, बीस में से सात गया कितना आएगा, तेरह, तेरह में से छः गया, तेरह में से छः गया तो सात आ जाएगा, और सात और छः को जोड़ देंगे, सात छः तेरह, इस तरह भी घटा सकते हैं। या देखिए माइनस छः ए बी और प्लस, देखिए ऐसे भी कर सकते हैं, माइनस छः ए बी और प्लस छः ए बी को ख़त्म कर देंगे क्योंकि ये दोनों मिलकर के शून्य आ जाएगा, ठीक है, ये माइनस में ये प्लस में, ये दोनों को ख़त्म कर देंगे यानी काट देंगे, तो बीस ए बी में से सात ए बी घटा देंगे, ये माइनस में है तो घटा देंगे, तो बीस में सात गया तो तेरह यानी प्लस तेरह ए बी, तो इस तरह भी इसको हल कर सकते हैं। तो इसका उत्तर आ चुका है माइनस छः ए स्क्वायर प्लस बारह बी स्क्वायर प्लस तेरह ए बी। तो प्रश्न दो का डी इस तरह हल करेंगे।